नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग देखेंगे उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं जो कि सभी एग्जामों के लिए महत्वपूर्ण हैं। और यहाँ पर सभी दोस्तों के कमेंट आए कि सर आप डेली करंट अफेयर की जगह ओनली उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के वीडियो बनाइए, क्योंकि अदर हमारे जो करंट अफेयर है वो कंप्लीट हो जाता है, लेकिन उत्तर प्रदेश करंट अफेयर नहीं कंप्लीट होता, इसलिए आप daily Uttar Pradesh current affair बनाइए। तो यहाँ पर देखते हैं कि आपको सभी क्वेश्चन आपके उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं और सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। साथ में इस वीडियो के अंत में देखेंगे कि हमारे पिछले वीडियो का कमेंट क्या था और सही जवाब किसने दिया है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपका दिया है, उत्तर प्रदेश के किस खिलाड़ी ने बनाया राष्ट्रीय रिकॉर्ड? तो यहाँ पर राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया किसने है? ऑप्शन आपके पास चार हैं और इसका सही जवाब होगा सी नंबर, अर्थात अपूर्वा चौधरी। यह अपूर्वा चौधरी कहाँ से बिलोंग करती हैं और इन्होंने किस खे-, खेल में यहाँ पर रिकॉर्ड बनाया है? तो यह अपूर्वा चौधरी हैं जो कि बिजनौर से बिलोंग करती हैं और बिजनौर वही है जहाँ से हमारी गंगा नदी UP में प्रवेश करती है। और यहाँ पर अगला वहाँ हुआ एक क्वेश्चन कि जो किस चीज़ में इन्होंने अपना रिकॉर्ड बनाया है, तो एथलेटिक्स अर्थात दौड़ में इन्होंने एक सौ छिहत्तर दशमलव आठ किलोमीटर की दौड़ लगाई है। काफ़ी बड़ी रेस होती है। तो यहाँ पर इन्होंने राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है जो कि अपूर्वा चौधरी हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन आपका बन भी सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश नाम से राज्य का गठन कब हुआ था? सबको ये क्वेश्चन आना चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन आपका पुराना है लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका सही जवाब क्या होगा। तो यहाँ पर देखते हैं आपका सही जवाब होगा 24 जनवरी 1950, अर्थात सी नंबर आपका सही जवाब होगा। तो यहाँ पर देख लेते हैं इससे जुड़े हमारे क्वेश्चन क्या बन सकते हैं। अर्थात उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु क्या होगा? बारहसिंगा। राजकीय पक्षी क्या होगा? सारस अथवा क्रौच। आपको कमेंट करके बताना है कि उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में अटल जी की कितनी ऊंची प्रतिमा बनाने की घोषणा हुई है? ऑप्शन आपको दिए गए हैं चारों में। तो यहाँ पर सही जवाब क्या होगा? अर्थात 10 फीट या 20 फीट या 30 फीट या 25 फीट। आपका सही जवाब होगा डी नंबर, अर्थात 25 फीट की ये प्रतिमा बनाई जाएगी अटल जी की। और ये बनाई कहाँ पर जाएगी? तो लखनऊ के लोक भवन में ये हमारी प्रतिमा बनाई जाएगी और इनकी ये हमारी चौरानवे हमारी जयंती होगी, इन्हीं के अवसर पर ये बनाई जाएगी। साथ में एक काफ़ी महत्वपूर्ण हमारे क्वेश्चन बन जाता है जो कि सौ रुपये का सिक्का जो बनाया जाएगा तो अटल जी की जयंती अर्थात चौरानवी जयंती पर यह आपका सौ रुपये का सिक्का जारी किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है, बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का क्या नाम होगा? तो बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का नाम क्या होगा? ऑप्शन आपके पास चार हैं, अटल पथ, विजय पथ, सरदार पथ, गमन पथ। तो यहाँ पर देखते हैं कि आपका सही जवाब क्या होगा। तो अटल पथ अर्थात आपका ए नंबर सही हो जाएगा, अटल पथ। तो यहाँ पर देखते हैं इसकी लंबाई और इससे जुड़े हमारे क्वेश्चन क्या होंगे। तो यहाँ पर इसकी लंबाई आपकी दो सौ अट्ठानवे किलोमीटर है, जो कि झांसी, चित्रकूट, बांदा, हमीर, औरैया, जालौन, इटावा, आगरा, लखनऊ में ये हमारे मिलेंगे आपस में, ये इतनी दूरी को कवर करेंगे, जो कि एक हमारी काफ़ी अच्छी रेंज की आपकी ये सड़क हो जाएगी। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है, उत्तर प्रदेश में रेलवे ने कुंभ 2019 के लिए कितनी योजनाएँ शुरू की हैं? तो यहाँ पर कितनी योजनाएँ हैं? ग्यारह, इक्कीस, इकतीस, इकतालीस। आपका सही जवाब होगा डी नंबर, अर्थात इकतीस हमारी यहाँ पर योजनाएँ रेलवे ने जारी किया है। जो कि यहाँ पर बात आता है कि जो कुंभ मेला इस बार को लगेगा तो वो प्रयागराज अर्थात जो इलाहाबाद का हमारा परिवर्तित नाम हुआ है प्रयागराज, तो 2019 में होगा। और इस बार को जो युग महाकुंभ मेला होने वाला है, जो कुंभ मेला होने वाला है, इसको यूनेस्को सूची में भी शामिल किया गया है। बात ये आती है कि इस बार को जो कुंभ मेला में एक टैग लाइन रखी गई है जो कि हिंदी में है, उसे बोला गया है, UP नहीं देखा तो इंडिया नहीं देखा। UP नहीं देखा तो इंडिया नहीं देखा। तथा संस्कृत में टैगलाइन है आपकी सर्वसिद्ध प्रदाह। ये आपके याद रखना है, हिंदी में टैगलाइन और संस्कृत में टैगलाइन, जो कि इस बार के कुंभ मेला का आयोजन हो रहा है वहाँ पर ये टैगलाइन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है, लखनऊ के हजरतगंज चौराहे का नाम क्या रखा गया है? तो लखनऊ के हजरतगंज चौराहे का नाम क्या रखा गया है? ऑप्शन चार हैं, अटल पथ, अटल चौक, अटल गमन, अटल शक्ति। तो यहाँ पर आपकी चार ऑप्शन हैं और इसका सही जवाब होगा अटल चौक, जो कि बी नंबर है, जो कि आपका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन आपका बन सकता है और भी बना भी है क्वेश्चन से। और नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है, ऑनलाइन एफआईआर दर्ज करने वाला पहला राज्य कौन बना है? अर्थात जो पुलिस के द्वारा सहायता द्वारा हमारे क्या हुआ कि पुलिस को अगर आप ऑनलाइन एफआईआर दर्ज करना चाहते हैं तो ऑनलाइन एफआईआर दर्ज कर सकते हैं। और यह पहला राज्य किसने किया है जो ये काम किया है? तो ऑप्शन आपके पास है और इसका सही जवाब होगा D number, B number B number होगा, जो कि उत्तर प्रदेश एक ऐसा पहला राज्य बना है जिसने ऑनलाइन एफआईआर दर्ज कराने वाला राज्य बन गया है। 2019 का प्रवासी भारतीय दिवस कब और कहां पर होगा? अगर आप इस समय कोई भी UP की अगर परीक्षा देने वाले हैं तो आपको इस क्वेश्चन को घोर कर पी जाना चाहिए, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपका होगा। और 2019 का प्रवासी भरी जो भारतीय दिवस है कब मनाया जाएगा और कहां पर होगा? तो यहाँ पर देख सकते हैं चार ऑप्शन है और इसका सही जवाब होगा वाराणसी, अर्थात डी नंबर। और ये कब मनाया जाएगा? तो ये आपका मनाया जाएगा 22 से 21 से 23 जनवरी, ठीक है, 21 से 23 जनवरी। और इस बार को ये पंद्रहवें नंबर का आपका भारतीय प्रवासी दिवस होगा, ठीक है, भारतीय प्रवासी दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है, हाल ही में कहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान के दक्षिण एशिया क्षेत्रीय केंद्रीय परिसर का उद्घाटन किया गया? तो ये उद्घाटन किया गया, जो कि ऑप्शन आपके पास चार हैं और इसका सही जवाब होगा वाराणसी, अर्थात ए नंबर आपका सही जवाब सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला है, आरबीआई की रिपोर्ट के अनुसार धोखाधड़ी में शामिल होने के लिए कर्मचारियों के खिलाफ कार्यवाही करने वाली की सूची में कौन सा बैंक शीर्ष पर है? तो यहाँ पर कर्मचारियों के खिलाफ कार्यवाही करने वाली सूची में बैंक में आपका शीर्ष स्थान किसका है? चार ऑप्शन है और चार ऑप्शन में आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो आपका सही जवाब होगा ए नंबर, अर्थात ICICI bank. Next question है, आंध्र प्रदेश के हाई कोर्ट के एक्टिंग मुख्य न्यायाधीश कौन बने? तो यहाँ पर हमने कल आपको पिछले वीडियो में इसके बारे में बताया था, तो आपको यहाँ पर कमेंट करके बताना है कि यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा, अर्थात आंध्र प्रदेश के एक्टिंग मुख्य न्यायाधीश हमारे कौन बने हैं, आपको कमेंट करके बताना है। साथ में यहाँ पर आंध्र प्रदेश अगर बात करते हैं तो आंध्र प्रदेश के जुड़े हुए हमारे क्वेश्चन क्या होंगे? तो आंध्र प्रदेश का गठन कब किया गया था? एक नवंबर 1956 को, और ये भाषाई आधार पर बनाया गया पहला हमारा राज्य भी था। इसकी राजधानी आपकी यहाँ पर हैदराबाद होगी, क्योंकि प्रस्तावित राजधानी आपके यहाँ पर अमरावती थी, ठीक है, लेकिन वर्तमान में आपकी अभी क्या होगी? हैदराबाद ही होगी। यहाँ पर साक्षरता दर हमारी कितनी है? Sixty seven point zero two percent. लिंगानुपात नौ सौ तिरानवे।
और साथ में यहाँ पर सीएम हमारे कौन है, जो कि बार बार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, चंद्रबाबू नायडू। राज्यपाल कौन है? ई एस एल नरसिम्हन, जिनको अतिरिक्त प्रभार को सौंपा गया तेलंगाना का। लोकसभा की सीटें यहाँ पर कितनी हैं? तो 25 सीटें हैं। राज्यसभा की सीटें की बात करें तो 11 सीटें हैं। और विधानसभा की सीटें जो कि एक सौ छिहत्तर हैं, जिनमें से एक सीट हमारी कौन सी है, जो कि एंग्लो इंडियन होता है। और विधान परिषद की सीटें कितनी हैं यहाँ पर? अट्ठावन। और जिले की बात करते हैं यहाँ पर कितने आपके? तेरह हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि आज का आपका क्वेश्चन है, जो कि चैलेंज क्वेश्चन है। हमारे इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन आपको कमेंट करके बताना है। उत्तर प्रदेश के मुख्य निर्वाचन हमारे कौन हैं? यहाँ पर विशेष गुप्ता, ओपी सिंह, ब्रजलाल या आपका एल वेंकटेश्वर। ऑप्शन आपके पास हैं और आपको सही जवाब देखना है कि आपका सही जवाब क्या होगा। आपको सभी लोगों को कमेंट करना है। यहाँ पर देख लेते हैं कि हमारे पिछले वीडियो में क्वेश्चन क्या था। नेपाल का राष्ट्रीय पशु क्या है? तो नेपाल का राष्ट्रीय पशु क्या है? सही जवाब आपका हो जाएगा यहाँ पर बी नंबर। तो देख लेते हैं यहाँ पर किन लोगों ने हमारे सही जवाब दिया है। तो यहाँ पर क्वेश्चन का सही जवाब दिया है जो कि संजय कुमार, प्रियंका सिंह, नेहा जायसवाल, नेहा जायसवाल और यहाँ पर गौरव यादव। गौरव यादव जी ने कहा है सर पीडीएफ दे दीजिए, तो हमने आपको पीडीएफ बोल दिया है कि ये पीडीएफ आपको 24 घंटे के अंदर आपकी अपडेट हो जाएगी और आपकी करंट अफेयर की वीडियो आपकी जो पीडीएफ है पड़ जाती है आपको 11 बजे रात को जैसे ही वीडियो बनाते हैं तो आपको यहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी। और अगर आपको किसी प्रकार की समस्या होती है तो आप कमेंट कर सकते हैं। और जैसे यहाँ पर हमने इस वीडियो को बनाया ऐसे आपको डेली वीडियो मिलते रहेंगे, जहाँ पर आपको और नई नई जानकारी भी मिले, मिलेंगी। तो फ्रेंड्स अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को भी लाइक करिए, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।